नमस्कार। आज की वीडियो में हम पिछले ही चरण से आगे बढ़ेंगे। पीछे मैंने बताया था कि हर राशि का एक स्वामी होता है। ग्रह की जहां अपनी राशि होती है वहीं ग्रह का उच्च और नीच स्थान भी होता है। हर एक ग्रह कहीं जाकर बुरा हो जाता है तो कहीं जाकर अच्छा हो जाता है। यहाँ हमें समझने की आवश्यकता है राशियों के बारे में कि कोई भी ग्रह, जो अगर हम बात करें कि एक सूर्य से शुरू कर लेते हैं। अगर हम सूर्य को देख रहे हैं तो सूर्य की दो राशियां मैंने आपको बताई। सूर्य की राशि मैंने आपको बताई सिंह राशि सूर्य की स्वराशि है। स्वराशि मतलब अपना घर। यहां हमें ग्रहों की प्रकृति को समझने में आसानी होगी, इसलिए हम इसे समझ रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति जब अपने घर में होता है तो बहुत कंफर्टेबल होता है। तो सूर्य जब सिंह राशि में होता है तो ये अपना अच्छा फल देता है। अगर बहुत कोई विशेष परिस्थिति ना हो तो ये बुरा फल नहीं देगा। अपने घर का तो नुकसान कर ही नहीं सकता। जब सूर्य सिंह राशि में होगा तो बिल्कुल अच्छा रहेगा। लेकिन कुछ राशियों में ये उच्च का हो जाता है। उच्च मतलब मेष राशि में जाने पर ये कमाल का बढ़िया हो जाता है, इसलिए मेष राशि को इसकी उच्च राशि कहा जाता है। तो सबसे जो सबसे जो अच्छा फल ये देता है वो ये मेष राशि में देता है। वो इसके मित्र की राशि है, लेकिन वहां जाकर ये विशेष रूप से शुभ फली होता है। जबकि इसकी नीच राशि जो है वो है तुला। ये है स्वराशि, ये है उच्च राशि और ये है नीच राशि। यानी कि तुला में जाने पर सूर्य बुरा हो जाएगा, यहां ये अशुभ फल ही देगा। अब अगर दूसरी हम बात करते हैं चंद्रमा की, चंद्रमा जो है वो उसकी कर्क स्वराशि है। वो कर्क जो है वृष राशि में उच्च का होता है। उच्च नीच को समझने के लिए कुंडली में जरा आपको कंफर्टेबली समझ में आ जाएगा। अगर हम कुंडली में किसी भी चीज को देखेंगे तो आपको समझना आसान हो जाएगा। कुंडली में आपको क्या समझना आसान हो जाएगा कि कोई भी ग्रह जिस राशि में उच्च का होता है उसके सामने वाली राशि में जाकर नीच का हो जाएगा। मान लीजिए कि यहां मेष राशि है, अब अगर यहां मेष है तो यहां तुला है, तो अगर सूर्य यहां उच्च का है तो यहां नीच का हो जाएगा, ठीक सामने वाली राशि पर, एकदम सामने देखिए वो उच्च का होगा। अब यहां अगर मेष है तो यहां कर्क राशि पड़ेगी और यहां पर जो है मकर राशि पड़ेगी। तो जो ग्रह मकर में उच्च का है, कर्क में बृहस्पति उच्च का होता है, मकर में जाने पर नीच का हो जाएगा। ठीक सामने की जो राशि है उसमें नीच होता है, सातवीं राशि। इसे आप प्लस करके भी देख सकते हैं, एक में छह जोड़ी सातवां आ गया। यहां वृष में इसी प्रकार से ये दूसरी राशि है। तो वृष में अगर कोई ग्रह उच्च का होता है तो वृश्चिक में जाने पर नीच का हो जाएगा।
तो वृश्चिक में जाने पर ये नीच का हो जाएगा। मंगल की अगर बात करते हैं तो मंगल जो है, मंगल की मेष और वृश्चिक दो स्वराशियां हैं। अब ये जो है मंगल मकर राशि में उच्च का होता है। अगर ये मकर में उच्च का होगा तो ठीक सामने कर्क में जाने पर नीच का हो जाएगा। यहां देखिएगा मकर में उच्च का है तो ठीक सामने कर्क राशि है, इसमें ये नीच का हो जाएगा। अगर हम बुध की बात करते हैं तो बुध जो है वो है मिथुन राशि और कन्या इसकी अपनी राशि है। अब यहां ये क्या होता है कि ये कन्या राशि में उच्च का रहता है, तो कन्या इसकी स्वराशि भी है और इसकी उच्च राशि भी है। अगर ये कन्या में उच्च का होगा तो ये ठीक सामने सातवें यानी कि मीन में जाने पर, मीन राशि में जाने पर नीच का हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर हम बुध के साथ गुरु की बात करते हैं, गुरु जो है धनु और मीन राशि इसकी स्वराशियां हैं, अपना घर है, ये दो इसके अपने घर हैं। अब ये गुरु जो है ये क्या होगा, कर्क राशि में उच्च का होता है तो ये मकर में जाने पर नीच का हो जाएगा। अब इसी तरह से शुक्र को समझते हैं। शुक्र जो है वृष और तुला, ये दो इसकी अपनी राशियां हैं। अब ये इसके, ये जो है ना शुक्र जो है ये मीन में उच्च का होता है, तो क्योंकि ये मीन में उच्च का होता है तो कन्या में जाकर इसका ठीक उल्टा, कन्या में जाने पर ये नीच का हो जाएगा। इसी प्रकार से यदि हम शनि की बात करते हैं तो शनि मकर और कुंभ ये दो इसकी अच्छी राशियां हैं, स्वराशियां हैं, अपने घर हैं दो इसके। तो ये मेष राशि में, तुला राशि में उच्च का होता है और ठीक सामने मेष राशि में ये नीच का हो जाता है। इसको आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि कोई ठीक जो कोई उच्च राशि होती है, जहां भी कोई व्यक्ति उच्च का होता है उसके बिल्कुल विपरीत स्थिति में जाकर ही वो नीच का होगा। तो जैसी राशि में मान लो जो मेष है ये, अब मेष का विपरीत क्या होगा, मेष का विपरीत कुंडली में तुला हो सकता है, ठीक सामने दूसरी तरफ 180 डिग्री पर क्या है तो वो तुला है, यहां जाने पर ये नीच हो जाएगा। अब ये शनि के लिए है। राहु और केतु के लिए असल में कोई खास उच्च या नीच राशि नहीं है। व्यवहार में अलग-अलग लोग अलग-अलग इनके लिए उच्च और नीच राशियां बता रहे हैं।
राहु की कोई स्वराशि भी नहीं है, राहु व्यवहार से फल देता है। बहुत से लोग अलग-अलग तरह से राहु और केतु की अलग-अलग राशियां बता रहे हैं, लेकिन जो बहुतायता में बात मानी जाती है वो राहु के लिए क्या मानी जाती है। एक तो राहु सहचर्य से फल देता है, यानी कि जिसके साथ बैठा है वैसा ही फल देगा। अब उसकी प्रकृति जिससे मेल खाती है उनके साथ ज्यादा अच्छा फल देगा, जिनके साथ प्रकृति मेल नहीं खाती है उनके साथ ज्यादा अच्छा फल नहीं देगा। तो यहां अगर हम समझे राहु के साथ, राहु के साथ देखने पर राहु की कोई स्वराशि ठीक से स्वराशि नहीं है, फिर भी कुछ लोग वृष को और कुछ लोग मिथुन को राहु की स्वराशि बताते हैं। कुछ ग्रंथों में मतांतर से और भी राशियां हैं, लेकिन मैं राहु की कोई स्वराशि नहीं मानता। लेकिन राहु की उच्च राशि व्यवहार में वृष देखी जा रही है। कुछ लोग मतांतर से मिथुन को भी राहु की उच्च राशि मानते हैं। ये दोनों में राहु का अच्छा प्रभाव देखा जाता है। इन दोनों में ही राहु असल में अच्छा प्रभाव देता है, उच्च प्रभाव देता है। अब इसके ठीक सामने धनु और वृश्चिक राशि पड़ेंगी। आमतौर पर यह माना जाना चाहिए कि वृश्चिक धनु राशि उसकी नीच राशि है, ऐसा व्यवहार में मानते हैं। लेकिन मैं क्या देखता हूं कि वृश्चिक राशि में शनि ज्यादा बुरा फल दे रहा है सदैव, और कभी भी वृश्चिक राशि में मैंने राहु को शुभ फल देते हुए नहीं देखा। और मैं उन विद्वानों से ज्यादा सहमत हूं जो निश्चित रूप से राहु को नीच बताते हैं वृश्चिक में। तो ये मैं मानता हूं कि राहु जो है अब ठीक सातवीं स्थिति यानी कि वृष की स्थिति में फिर वो उच्च का होगा। तो यहां राहु की वृष राशि उच्च स्थिति और वृश्चिक राशि नीच स्थिति मानी जानी चाहिए। व्यवहार में यही दिखाई दे रहा है। अगर हम केतु के लिए बात करें तो ठीक, क्योंकि राहु केतु के ठीक उल्टा होता है, तो यहां राहु जो है केतु के अलग फल दे रहा है। उस पर हम कभी बाद में चर्चा करेंगे विस्तार से। केतु को समझना थोड़ा सा मुश्किल कार्य रहेगा, तो मैं आपको विस्तार से उसके बारे में कभी अलग से कोई वीडियो में बताऊंगा। लेकिन फिलहाल हम उच्च नीच राशियों में व्यवहार जब हम करते हैं तो यहाँ तक शनि तक हम ज़्यादा उपयोग करते हैं उच्च नीच राशियों को। राहु और केतु में महर्षि पाराशर कहते हैं कि राहु और केतु सहचर्य से फल देते हैं, यानी कि जिसके साथ बैठते हैं, कोलैबोरेशन जिसके साथ इनकी होती है, ये वैसा ही फल देने लगते हैं। अच्छे ग्रह के साथ कोलैबोरेट करेंगे तो अच्छा फल देने लगेंगे, और अगर इनका जो संबंध है अगर वो बुरे ग्रह के साथ होगा तो ये बुरे हो जाएंगे। तो सबसे पहले हमें राहु के राहु और केतु का फल करने से पहले ये देखना पड़ेगा उनकी प्लेसमेंट कैसी है। तो आज हमने इस विषय पर चर्चा की, अगली वीडियो में हम बात करेंगे अगले विषय पर। तब तक आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।